अब राज्य में होगी लोड शेडिंग शुरू उर्जा मंदरी नितिन राउत ने की जनता से स्तीती संभालने की अपिल विकास को गती देगा IIM नाकपूर विधर्ब के विद्यार्थियों को मिलेंगे बहतर से बहतर अफसर और दबाओ में विश्व विद्याले परिक्षाई होगी ऑन राइट मौके से चुगने वाले विद्यार्थियों को देनी होगी ऑफलाइन परिक्षा 14,000 मेगावाट बिजली की कमी से जूज रहे विराज्य में अब लोडशेडि करना जरूरी हो गया है यह जानकरी राज्य के उर्जा मंतरी नितिन राउत ने दी है इसे के साथ साथ ये भी सपष्ट हो गया है कि अब महराशा लोडशेडिंग से रस्त रहेगा राज्य सरकार के और से लोडशेडिंग किये जाने के फैसली की अधिकृत घोशना करते वे उर्जा मंतरी ने बताया कि जिन क्षेतरों में बिजली के बिल अदा नहीं किये गया है और जहां बिजली की चोरी होती है वहाँ लोडशेडिंग की जाएगी बिल बकाया और बिजली चोरी के आधार पर राज्य में नौ श्रेनिया बनाए गई है इनमें G1, G2 और G3 श्रेनी वाले इलाकों में कटोती होगी उन्होंने कहा कि कोईले की भारी कमी तथा कोईले की आपूर्ती के लिए रेल विभाग द्वारा रैक उपलब्द नहीं कराया जाने की वज़ह से ये कदम उठाना पड़ रहा है बिजली संकट पर मुख्य मंतरी उध्व ठाकरे, उर्जा मंतरी राउत और उर्जा विभाग के धिकारियों की आज लगभग तिन घंटे तक चली बैठक में लोट शिडिंग का उपचारिक निरने लिया गया है और अब खबरे विस्तार से भारतिय प्रबंदन संस्थान नाकपूर, IIMN के चेर्वेंड सिपी गुरुनानी ने कहा कि नाकपूर में संस्थान के शुरू होने से निश्चित रूप से नाकपूर समिट समुचे विधर्प के विकास को गति भी लेगी साथी अंतरराष्ट इस तर पर पहचान भी मिलेगी IIMN नाकपूर में पढ़ने आने वाले विध्यार्थी कक्षाओ के कारेक शेत्र में जाकर अध्यान करेंगे खेतों में जाकर किसानों से सीधा सववात कर अनुसंधान करेंगे जिससे विकास की गति तेज होगी गुरवार को IIMN नाकपूर के मिहान विशिश आर्थिक चेत्र में नई इमारत के उध्गाटन वदिक्षांत समारों को लेकर एक सब्वादात सम्मेलन का आयोजन किया गया इस दोरान पत्रकारों के साथ बाच्चित में उन्होंने ये बात कहीं आपशन के engineered program of Nagpur and also executive program of Poonah, the competition is only in that Vidarbar region and industrial belt in western Maharashtra, you know for example Poonah we got participants right from Rishawar, New Mumbai, Thane, Aurangabad, Kolhapur and apart from you knowTadai Gaw and all those industries you know NJ Vadi and all, So, that is how, this is a great opportunity for the state and particularly for the Nagpur. They will get opportunity to get an IIM MBA degree with the competition in this local area. So, this is the biggest benefit, apart from, as our chairman rightly said, innovation and research power. So, we are talking with the industry minister and our talk. IIM Nagpur के शुरू होने से यहां के विद्यार्थी लोजिस्टिक मैनेजमेंट, अनुसंधान, वह कुरुशिवेग्यानिक, वह विधर्ब के छोटे, वह बड़े उद्योग, वह किसानों के साथ भी सवाद सादेंगे. संस्थान के निदेशक डॉक्टर भीमराया माइतरे ने कहां कि IIM Nagpur के नए पाठ्यक रमों को विदर्ब के विद्यार्थियों को ध्यान में रखकर तयार किया जा रहा है, ताकि यहां के विद्यार्थी भी बहतर प्रबंदन शिक्षा हासिल कर सके, इसका सीधा लाब नाकपुर शहर को भी मिलेगा, समवादता सम्मिलन में IIM के मुख्य प्रशास की अधिकारी मकरन अलूर प्रमों गुरुप से उपस्तित थे. गृष्व विद्याले के और से तीन महा पूर्व ऑफ्लाइन परिक्षा लेने की घूशना की गई थी, इस फैसले को बदलने का फैसला लिया गया था. हाला कि इस समंद में विश्व विद्याले के परिक्षा वो मुल्ने मापन मंडल की निदेशक डॉक्टर प्रफुल साबले से संपर्क करने पर उन्होंने कहा कि ऑनलाइन परिक्षा लेने के पीछे विश्व विद्याले का मकसद शैक्षन 1722 तेस को समय पर शुरू करना है परिक्षा ओनलाइन होने से इनके नतीजे 30 जुन तक जारी हो जाएंगे नया शैक्षन 17 जुलाई से शुरू हो जाएगा वक्तों जुलाई एक ब्रेक का मिलते एक चोटे से ब्रेक के बाद लाव यू दिपिका बाई सब जानना चाते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट देस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूं अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्टतक पहांची जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं तकलीफ बवासिर की है बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधनिक लेजर से उपचार अभियोदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महापुष्प सोसाइटी शताब दीनगर चौक से मनीशनगर रोड नागपूर कॉल और विजिट करें ब्रेक के बद आपका स्वागत है संजराओत ने गुर्वार राध दक्षिन नागपूर में एक जनसभा के जरिये शिवसैनिकों को सम्मोधित करते वे कहां कि अगर विदानसभा चुनाओ के बाद अगर फड़नवीस को सदबुधी आती तो आज वो सत्ता में होते इसका जवाब देते वे संजराओत ने नागपूर में एक बैठक में बयान दिया है कि अगर फड़नवीस ने समझधारे से काम लिया होता तो वो आज राज्यो के मुख्यमंतरी बने रहते कि शिवा से नहाँ अपला मित्र पक्षय है शिवा से नहाँ अपला हिंदूतोवादी पक्षय है अपन ते अप महित्री चा नात्यान रहेलों पाईडे ही सुबुधी आली आस्ती तो आज अपने कदाचित बुख्यमंतरी आसता राश्रपती रामनात कोविन का 23 अप्रेल को पुर्वन यूजित नापपुर दोरा एन वक्त पर टल गया उनके हातों भारतिय प्रवजन संस्थान नापपुर आई-ाइमन की नए इमारत का उधटन होना था लेकिन किनी कारणों से कारेक्रम में बदलाव किया गया है इस समद में राश्रपती भावन से संस्थान के साथ पत्र व्यभार किया गया अब ये समार हो आठ माई को होगा आई-ाइम नापपुर के चेर्मेन सिपी गुर्नानी निदेशक डॉक्टर भीमराय माईतरी वो मुख्य प्रशासनिक अधिकारी मगरत अलूर ने जान करिदी कि उन्होंने बताया कि आई-ाइम नापपुर की नए इमारत का उधगाटन 23 अपरेल को होना था लेकिन राश् पती आठ माई को नापपुर आएंगे और आई-ाइम नापपुर के नवनेरमित वास्तु का उधगाटन करेंगे पुर्व मुख्य मंदरी देविंदर फट्नविस ने आई-पेस अधिकारियों के तबादले पर प्रतिक्रिया अभ्यक्त करते हुए कहा कि राज्यके के वरिश्टा आई-पेस अधिकारियों का कल तबादला करने का आदेश दिया गया था लेकिन उन में से कुछ को आदेश जारी होने के महज 12 घंटे बाद ही रत कर दिया गया देविंदर फट्नविस ने कहा कि इससे पहले भी दस आई-पेस अधिकारियों के तबादले रत किये जा चुके है ऐसी प्रतिक्रिया देविंदर फट्नविस ने दी है अजाते सीवेया चा स्कैनर मदे आए और शुली चा तो भाग होता असा देकिन त्या काडा मरे लक्षा देता है असा कई प्रकार आहे निमका काई प्रकार है ये समोज लपाइजे ये वोड़ा से बादमने करने करता है जैंचित पूल खोल होते है ये अस्वस्ता है अस्वस्ता है अस्वस्ता हुरू के आमचार अज़ावर खुले करता है अधिनिक कित्नी ही हल ले किले तरी पोलखोल खबडार में आडी पोलीसानी जार कमना सावरक्षन देख पोलीसान ची नेके लाभी पोल्खोल के ले जो आला अक्रार साथा अध्रा मंजेगी इए पर्मीशन में भी अध्यावर मंजे राउज नाकपूर देता है एका महिने पुस्त बूस्त पेंसाना अंध्रा मंजेगें सिफ्क नाकपूर है सब्सक्रा मंजेगें अध्रा मंजेगें गुटर देनी किले तरी सरकानी कि उसनी जाख एए पोले मंजेगें सर्णोर तूपट गिले अमराव ती जिल्ल्या मदेर इंज्ञ आट्चा अगे जश्टालया चाने मत्री यह डिकाली करता है कि अत्मा परिस्तिती अधिक वाइट होते हैं या लांगूल चानला मुझे दोन समाज एक में का समवर उभेर आता है कि अमले आज भी परिस्तिती या ठीकाडी उभी होता है याच्छे एक प्रुपविधायक आशिश देश्मुक ने कुने एक स्टन किया है उन्होंने गुरुवार को सम्रुद्धी महामार्ग पर 213 किलोमेटर प्रति घंटे की गति से वाहन चला कर वीडियो तयार किया है सम्रुद्धी महामार्ग का लोकारपन अभी होना है चुकि इसका अधिकांश काम है जो पूरा हो चुका है इसलिए स्थानिये लोग इसका उपयोग भी करने लगे हैं इसी कड़ी में देश्मुक ने लोकारपन से पहले फरिट से इस पर वाहन दोड़ा दिया इसका वीड जगा चा मात्यमातून विधर्भ अब उंबईला स्नवेंक संपूर्ण जगाला जे एन पीटी चा मात्यमातून कनेक्ट करतो हैं माजा अववानाय सर्व विधर्भात इन लोकान ना यहां महामार्गाता फाइदा गेट अपले आई थे अउद्धोगी करन करा अंसलेरी उ जगा परेंत विधर्भात बनो लेल्या वस्तू यहां सम्रुद्धी मार्गा चा मात्यमातून अर्यार्था नी विधर्भात सम्रुद्धी आंटील अतिशय चांगला सहार रस्ता है इसे दोन्षे चा वर स्पीड नी गाड़ा तालू शक्तात नीतमनील सरकार नी अतिशय तो प्राइम टेम न्यूज में अभी इतना ही आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहिए विकेबी न्यूज नमस्कार कर दो